जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rudra सपोर्ट मैथ करियर में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस प्रकार के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे, जिसमें दिया गया है स्वरिसमिका का प्रयोग करके निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। देखिए दिया है x प्लस थ्री का होल स्क्वायर, आपको ज्ञात करना है इसका मान, और दूसरा प्रश्न दिया है टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। और भी प्रश्नों को हम लोग हल करना सीखेंगे। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं वह स्वरिसमिका यानी कि वह फार्मूला क्या है जिससे इस प्रश्न को हम लोग हल करेंगे। आप लोगों ने कई बार देखा भी होगा और पढ़ा भी होगा कि कई जगह आपको क्या दिया होता है, एक फार्मूला दिया होता है, क्या होता है वो देखिएगा इस प्रकार से ए और प्लस बी का होल स्क्वायर आपको दिया होता है, ठीक है। इसका मतलब जो होता है, इसका फॉर्मूला क्या होता है ये आप देखिएगा। इसको हम लोग लिखते हैं ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी, ठीक है, प्लस का बी स्क्वायर, ठीक है। यह फार्मूला आप लोग कई जगह देखे होंगे, ठीक है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर दिया होता है ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर। अगर आपको इस फार्मूले को सिद्ध करना अगर आपको चाहिए वीडियो तो बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, हम इस फार्मूले को सिद्ध करके भी आप लोग को दिखाएंगे कि यह किस प्रकार से ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर इतना होता है A square plus two A B plus B square के, ठीक है। तो इसके लिए अब अलग से वीडियो बना दिया जाएगा। चलिए तब तक के लिए हम अपने प्रश्न पे चलते हैं। देखिए x प्लस थ्री का होल स्क्वायर हमें ज्ञात करना है। यह जो फॉर्मूला है ए प्लस बी का होल स्क्वायर, देखिए ये किस प्रकार से टूटता है। इसको हम लोग लिख सकते हैं ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर, इतना लिखें आप या लिखें ए प्लस बी का होल स्क्वायर। यह जो प्रश्न है इसी पे आधारित है, ठीक है। जो यह फॉर्मूला है ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर, यह प्रश्न जो है इसी पर आधारित है, ठीक है। तो देखिएगा यह प्रश्न क्या है, ए एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, तो हम इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर जो है इसे हम लोग लिख सकते हैं ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर। तो उसी प्रकार से हम एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर जो है इसको हम लोग किस प्रकार से लिख, लिख सकते हैं। देखिएगा सबसे पहले क्या किया गया है, पहले पद का होल स्क्वायर किया गया है, तो यानी कि एक्स का हम होल स्क्वायर कर लेंगे। उसके बाद देखिए क्या किया गया है, प्लस किया गया है, और क्या किया गया है देखिए इन दोनों पदों को अलग अलग यहाँ पे देखिए ए प्लस बी है तो यहाँ देखिए टू लगा करके इन दोनों का गुणा कर दिया गया है, तो यहाँ हम दो करके और एक्स और इंटू क्या करेंगे, तीन करेंगे, ठीक है, यानी कि इस तीन को करेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे, आगे प्लस करके हमें इस दूसरे वाले पद का गुणा यानी कि बी का, यहाँ पे बी इसको है, इसको हम मानते हैं ए और इसको मानते हैं बी, तो यह बी है तो बी का हम स्क्वायर करेंगे यानी तीन का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो अब देखिएगा कितना हो जाएगा आपका, ध्यान से, तो यह हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस का देखिए तीन और दो छः हो जाएगा, तीन का गुणा दो में करेंगे तो छः हो जाएगा, सिक्स एक्स प्लस का तीन तीन नौ। इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस का सिक्स एक्स प्लस का नौ। ये इस प्रकार के प्रश्न आपको देते हैं और कहते हैं सर्वसमिका का प्रयोग करके निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए, तो इसको इस प्रकार से आप हल कर पाएंगे। देखिए दूसरा प्रश्न कहता है टू एक्स प्लस का वन का होल स्क्वायर, तो इसको ध्यान से समझिएगा आप लोग, एकदम आसान तरीके से इसको हल कर पाएंगे। तो देखिए ये जो पद है टू एक्स, ये दोनों पद मिला करके क्या बना आपका, ये मान लिए ये ये पद बना और एक जो है ये बी बन गया, ठीक है। अब इस फार्मूले से आप इसका तुलना करेंगे तो देखिए ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर, तो उसी प्रकार से इसको लिखेंगे, ए जो है आपका टू एक्स जो है यह ए है, तो हम क्या लिखेंगे देखिए टू एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद देखिए प्लस दो इंटू टू एक्स, ठीक है, इंटू क्या चीज टू ए बी है, तो यहाँ हम ए की जगह टू एक्स है, तो यहाँ देखिए टू एक्स इंटू देखिए ए, ठीक है। उसके बाद देखिए प्लस का यहाँ बी की जगह क्या है, एक है, तो एक का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब देखिएगा क्या होगा आपका, देखिए दो एक्स है, इसका स्क्वायर करेंगे तो आप हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस का दो दूना चार एक्स और एक का गुणा करेंगे तो फोर एक्स ही होगा, प्लस का वन, ठीक है, वन का स्क्वायर वन ही होगा। इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस का वन, ठीक है। तो आशा करते हैं कि यह प्रश्न आप लोग को अच्छा लग रहा होगा। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए और भी प्रश्नों को हम लोग हल करते हैं ताकि आप लोग के सारे डाउट क्लियर हो जाए। चलिएगा ध्यान से देखिएगा, चलिए ध्यान से देखिएगा और भी प्रश्नों को हम लोग हल करेंगे ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। देखिए जो फॉर्मूला है हमने फिर से एक बार आपके लिए लिख दिया है सुविधा के लिए। देखिए जब भी आपको इस प्रकार से दिखे ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर प्लस का टू ए बी प्लस का बी स्क्वायर, यह फार्मूला आप लोग कई बार भी पढ़े होंगे, देखे भी होंगे। तो चलिएगा उसी प्रकार का यह प्रश्न है। देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, ए की जगह थ्री एक्स और बी की जगह टू रख दिया गया है, बाकी काम आपको सेम करना है। तो देखिए हम थ्री एक्स को जो है इसको हम अगर ए पद मान लेते हैं, यह ए हो गया, अगर दो को हम बी मान लेते हैं तो इसी आधार पर इस फॉर्मूले में अगर हम इसको रख देते हैं तो देखिए क्या होगा, ए की जगह थ्री एक्स है तो यानी ए का स्क्वायर है यहाँ पे, तो थ्री एक्स का भी स्क्वायर होगा, ठीक है। तो अब थ्री एक्स का क्या होगा, स्क्वायर होगा, क्योंकि हमने इसको एक ही जगह रखा है इस फॉर्मूले में, ठीक है। तो देखिएगा अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, प्लस लगाना है, उसके बाद देखिए दो गुना कर देना है इन दोनों पदों का, तो दो गुणे देखिए यहाँ किया गया ना टू इंटू ए बी, तो इसी प्रकार से टू इंटू ए बी करेंगे तो यहाँ देखिए ए की जगह थ्री एक्स है तो थ्री एक्स और इंटू में दो है, ठीक है। उसके बाद देखिए हम बी को स्क्वायर करना है तो यानी प्लस का दो का स्क्वायर होगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपको देखिए क्या करना है, अब इसको आप हल करेंगे तो तीन का स्क्वायर करेंगे तो आप हो जाएगा कितना, नौ, ठीक है, नौ एक्स स्क्वायर प्लस का तीन दूना छः, सॉरी तीन दूना छः और ये दो और है तो इसलिए यहाँ पे हो जाएगा आपका बारह एक्स, ठीक है।
बारह एक्स प्लस का दो दूना चार, ठीक है, दो का स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा। तो इसका आंसर आपका निकल के आ रहा है नाइन एक्स स्क्वायर प्लस का बारह एक्स प्लस का चार, ठीक है। तो आशा करते हैं कि इस प्रकार के आपको प्रश्न जब भी दिखेंगे तो आप लोग हल कर पाएंगे। चलिए एक और प्रश्न दिया है एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर, तो इस प्रश्न को आप लोग स्वयं से हल कीजिएगा और हल करके देखिएगा इसका आंसर क्या आ रहा है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार की वीडियो आप लोग को मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।